ब्रेकिंग नियूज आ रहे हैं योगी यार्देतिनाज सरकार ने युवाओं के हित में बहुत बड़ा फैसला लेते हुए उत्रप्रदेश पुलिस सिपाई भरती परिक्षा रद कर दी है उत्रप्रदेश स्टीएफ को मामले की जांच स्वपी गई है और परिक्षा में लापरवाही करने वालों के खिलाफ FIR भी दर्ज की जाएगी अब 6 महीने के अंदर परिक्षा हैं दोबारा की जाएगी उत्रप्रदेश में हुई पुलिस भरती परिक्षा में पेपर लिग कोने कारोप लग रहा था जिसके बाद उत्रप्रदेश सरकार ने तुरंत आक्षिन लिया है और परिक्षा ही रद कर दी है और यहां पर अभ्यार्टियों में एक खुशी की लेर यहां पर देखी जा गया है और मुख्यमंत्री योगिया देतिनाथ ने एक्सपर पोस्ट भी किया है उनकी तरफ से कहा गया है कि उत्रप्रदेश पुलिस आरक्षी नागरे पुलिस के पदों पर च्वैन के लिए आयोजित परिक्षा दोजा तईस को निरस्त करने तथा आगामी शे महीने के अंदर ही पुनह परिक्षा करवाने के आदेश दिये गए हैं परिक्षाओं की सुचिता से कोई समझोता नहीं किया जा सकता है युवाओं की मेहनत के साथ खिलवार करने वाले किसी भी दशा में बक्षे नहीं जाएंगे और ऐसे अराजक पत्वों के खिलाफ का ठोर्तम क परिक्षा भी थी पेपर के रद होते ही वो सड़कों पर जश्मनाने लगे हैं तस्वीरें आप देख पा रहे हैं स्ट्या को मामने की जान सब्दी गई है और दोजा तेज की परिक्षाओं उन्हें निरस कर दिया गया च्छे माहिने के अंदर एक बार फिर से परिक्षाओं उन्हें निरस कर दिया गया च्छे माहिने के अंदर दोबारा से परिक्षाओं उन्हें तक बतादे योगी सरकार का ये बड़ा आक्षियन इससे पूरे मामले को लेकर कि 17 और 18 फरवरी को उत्रप्रदेश पुलिस भरती परिक्षाओं हुई थी उसके बाद लगतार अभ्यारती जो है वो सोषिल मीडिया से पेपहर मीजोने के आरोप लगा रहे थे उनकी तरसे साफ़तावार पर का जा रहा था सबूत भी उनकी के पेश किए गए ते जिसके बात लगतार अब जो है सरकार इस पूरे मामले में आक्षिन में आई है कुछ लोगों की गिरफतारी भी हुई है और ऐसे में अब आपको बता देया ब्यार्टी की तरफ से क्योंकि कल तक जो या भ्यार्ती थे वो लगातार प्रदशन कर रहे थे मांग कर रहे थे कि परिक्षा रदोनी चाहिए क्योंकि लीख होने को लेकर इनमे नाराजगी थी आज कारा एक्जामनेशन होगा मेरे साथ कई चाहतर यहां पर मौझूद है या आप लोग किस तरीके से देखना है जो मुखमंत्री ने बड़ा फैसला लिया है मुखमंत्री ने कहा है कि चाहत्रों के हित में यह फैसला लिया जा रहा है हमारी जो हमारी जो दोद उनकी भूख इस खुशी से और माले सियम जी के इस नतीजेस के वज़ा से उनकी फैसले वज़ा से भूख हमारी मीट गई आप बता रहे ते कुछ बिल्कुल नया जीवन मिल गया हम लोग को हम लोग पहले से तना प्रेक्टिस किया और पेपर लीक हो गया मेरी तो जिंदगी बरवाद ह हो गई ती और हमारे कुछ सार रहा है अध्याप्या के जिनकी वज़े से हमारा जिंदगी फिर से दुबारा खिल उठी है फिर हम तैयारी करेंगे फिर लड़ेंगे बारत माता की आप वह साफ तरीके से देख पा रहा है यहां पर अभियारतियों कि क्या कहेंगे हम यह कहे चाहिए और जाहिर तोर पे दुबारा खिल प्लाटिम आप झाल झाल